नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Chemical Branch में। आज की इस वीडियो में हम डिफ्यूज़न चैप्टर के शॉर्ट क्वेश्चन के बारे में जानेंगे और ये सभी क्वेश्चंस पीछे के एग्जाम में आ चुके हैं, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हैं, तो प्लीज़ वीडियो को ध्यान से देखना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि डिफ्यूज़न क्या है। तो इसका आंसर है किसी मिक्सचर में इंडिविजुअल कंपोनेंट का फिक्स टेम्परेचर और प्रेशर में एक्सटर्नल फोर्स के द्वारा या फिर बिना एक्सटर्नल फोर्स के हायर कंसंट्रेशन रीजन से लोअर कंसंट्रेशन रीजन में मूवमेंट, इसे हम कहते हैं डिफ्यूज़न। नेक्स्ट क्वेश्चन है डिफ्यूज़न का फिक लॉ क्या है, मतलब डिफ्यूज़न का फिक लॉ क्या कहता है। तो इसका आंसर है फिक लॉ के अनुसार किसी बाइनरी मिक्सचर में किसी कंपोनेंट का डिफ्यूजिंग फ्लक्स उस मिक्सचर में किसी डायरेक्शन में कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के प्रोपोर्शनल होता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है मास कंसंट्रेशन क्या है। तो इसका आंसर है किसी सॉल्यूशन में किसी कंपोनेंट का मास कंसंट्रेशन उस सॉल्यूशन के पर यूनिट वॉल्यूम में उस कंपोनेंट का मास है, जो कि उस कंपोनेंट की डेंसिटी के इक्विवेलेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोलर कंसंट्रेशन क्या है। तो इसका आंसर है किसी सॉल्यूशन में किसी कंपोनेंट का मोलर कंसंट्रेशन उस सॉल्यूशन के पर यूनिट वॉल्यूम में उस कंपोनेंट के मोल्स की संख्या है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है मास फ्रैक्शन क्या है। तो इसका आंसर है किसी सॉल्यूशन में किसी कंपोनेंट का मास फ्रैक्शन उस कंपोनेंट का मास कंसंट्रेशन और सॉल्यूशन की मास डेंसिटी का रेशियो है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोल फ्रैक्शन क्या है। तो इसका आंसर है किसी सॉल्यूशन में किसी कंपोनेंट का मोल फ्रैक्शन उस कंपोनेंट के मोलर कंसंट्रेशन और सॉल्यूशन के मोलर कंसंट्रेशन का रेशियो है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है डिफ्यूजिविटी क्या है। तो इसका आंसर है किसी कंपोनेंट की डिफ्यूजिविटी उस कंपोनेंट के डिफ्यूजिव मोबिलिटी का मेजरमेंट है, जो कि फंक्शन है टेम्परेचर, प्रेशर, नेचर और कंपोजिशन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है मास ट्रांसफर कॉफिशिएंट क्या है। तो इसका आंसर है पर यूनिट कंसंट्रेशन डिफरेंस से पर यूनिट एरिया में मास का ट्रांसफर मास ट्रांसफर कॉफिशिएंट कहलाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है मास ट्रांसफर के चार मैकेनिज्म थ्योरीज के नाम बताओ। तो ये है चार मैकेनिज्म थ्योरी, इनको आप नोट कर लेना। और नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है मास फ्लो रेट और मोलर फ्लो रेट क्या है। तो इसका आंसर है मास यूनिट्स के पर यूनिट टाइम में मटेरियल फ्लो की क्वांटिटी मास फ्लो रेट कहलाती है और मोलर यूनिट्स के पर यूनिट टाइम में मटेरियल फ्लो की क्वांटिटी मोलर फ्लो रेट कहलाती है। और इसी के साथ ये वीडियो यहाँ पर समाप्त होती है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए यूज़फुल है। अगर आप ऐसे ही शॉर्ट क्वेश्चंस की तैयारी कर रहे हैं तो मैं हर दिन Telegram Group में पाँच इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को अपलोड करता हूँ, जिनको आप क्विज की तरह खेल सकते हो। और ये सभी क्वेश्चंस एग्जाम और जॉब टेस्ट के लिए इंपॉर्टेंट हैं। मैं आपको ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।